वेल्कम बैग टू माई यूटूब चैनल विकरम बीके व्लाग्स में आप सब कस्वाकत है आई होप आप सब ठीक होंगे सबसे पहले जैमाता आज मैं आपको पताऊंगा कि की स्पंजिंग और ओइलिंग कैसी की जाती है जो न्यूबॉन बेबी पैदा होते हैं बहुत सारे ज्यादा गर्म ने लाइट सा गरम पानी लेना है और पूरी बाड़ी को स्पंज गरना है आपने यह आपके सामने दिपाली सिस्टर जी है यह आपको करके बताएंगी आप यह गर्मे आपने बच्चे को ट्राइ कर सकते हो फिर गर्मे में आपने बच्चे को इस तरह से क् अज़ित मदर को पता नहीं होता कि बेबी को क्लीन कैसे किया जाता है तो मेरा मोटिव है वीडियो दिखाने का कि कि बेबी को क्लीन कैसे किया जाता है और मसाज कैसे की जाती है यह वेबी को सिच्टो जी क्लीन कर रहे हैं आपने अच्छे से स्पॉंज करनी है कोई ऐसा एरिया नहीं रहना चाहिए जहां पर बेबी को स्पॉंज ना हो क्योंकि अगर आप स्पॉंज नहीं करोगे तो इंफेक्शन के ज्यादा चांसेज होते हैं और स्मेल दगेर स्मेल भी आ सकती है और हम यहीं कि स्पी आप लोग चाहे कम यूज करें आई और नोज एडिया से थोड़ा बचा के बाकी आप फेस्टे कोई लोशिं वगेर जो भी आपको रिकमेंड करते हैं जो लगा सकते हैं कि बाकी पूरी बॉड़ी पर आप कोकनू टॉइल कि यूज कर सकते हैं ऐसे पूरी बॉड़ी में ओइलिंग करनी है अच्छे से कि इससे स्किन ड्राइए नहीं होगी आपकी बेबी की फेस पर कोई भी लोशिं लगा सकते हैं जो डॉक्टर रिकमेंड करेगा तो ऐसे